हेलो एवरीवन, नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? होप करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, आज हम इस छोटे से ब्लाउज पीस के टुकड़े का रीयूज़ करेंगे। उसके लिए हमने अस्तर कट किया है थर्टीन बाय टेन इंचज़। इसे हमने ऐसे फोल्ड कर लिया है, सेंटर में अच्छे से हम प्रेस कर लेंगे। उसके बाद देखिए ये फोर फोल्ड हो चुका है। हम शोल्डर का मार्किंग करेंगे। शोल्डर है 4.5 इंचज़, वन ईयर गर्ल के लिए हम इस बना रहे हैं और आर्मोल है फाइव इंचज़। देखिए शोल्डर का नाप कैसे लेना है वो आप सबको पता ही होगा कि जितना भी शोल्डर है उसका हाफ इंचज़ लेना है। आर्मोल पे गोलाई लगाने के बाद नीचे की ओर हम वन इंचज़ पे मार्किंग करेंगे और इस तरीके से ऊपर की लाइन मिला देंगे और फिर ऐसे हाफ इंचज़ पे मार्किंग करके नीचे इस तरीके से तिरछा मार्किंग कर लेंगे। अब देखिए जो भी मार्किंग हमने की है वो कट कर लेंगे, नीचे से भी ऐसे कट कर लेंगे। अब नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक पे हम टू इंचज़ पे मार्किंग करेंगे, नीचे जाएंगे फोर इंचज़। अब यहाँ पे आपको कोई भी शेप दे सकती हैं, तो मैं यहाँ पे स्क्वायर दे रही हूँ और बैक साइड में हम वन इंचज़ पे मार्किंग करके राउंड शेप दे देंगे। पहले हम बैक साइड का कट करेंगे और हाफ इंचज़ हम इस तरीके से कटिंग करके डाउन कर लेंगे शोल्डर। और अब हम यहाँ पे नेक कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा नेक कट हो चुका है, बैक का भी कट हो चुका है। उसके बाद हम बैक के पार्ट में फोर इंचेस मार्किंग करके सेंटर में ऐसे कट लगा लेंगे। अब हम जो कपड़ा है यूज मेन फैब्रिक है उसे उसी के नाप से ऐसे स्क्वायर कट करेंगे और कोई शेप नहीं देंगे। पहले उसे हम इसके अस्तर के ऊपर उल्टा रख के यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच करेंगे। देखिए ऐसे आपको स्टिच करना है। आप चाहें तो यहाँ पे पिन भी अटैच करके कपड़ा हिले डुले ना उसके लिए कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको अच्छे से सिलाई आती है तो आप अच्छे से सिल सकती हैं, नहीं तो आप पिन यूज़ कर सकती हैं या फिर ग्लू का भी यूज़ कर सकती हैं। अब हम नेक में जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कट करेंगे, कॉर्नर पे नॉचेस लगाएंगे, साइड साइड में भी थोड़े थोड़े नॉचेस लगा लेंगे, फिर हम इसे पलट देंगे। देखिए यहाँ पे ऐसे पलटने के बाद आपको एक स्टिच लगा देनी है नीचे की ओर ऐसे। ये जो स्टिच सिलाई है वहाँ पे आप ऐसे स्क्वायर में स्टिच लगा दें। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। ऐसे आप टॉप स्टिच करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए इसके ऊपर भी एक टॉप स्टिच नेक पे कर लेंगे, फिर आर्मोल पे भी हम स्टिच लगा लेंगे। देखिए ऐसे यहाँ से हम नेक पे एक टॉप स्टिच कर लेंगे।
और फिर ऐसे शोल्डर पे, आर्मोल पे अच्छे से स्टिच लगा के जोड़ देंगे। और इस स्टिच करने के बाद आपको क्या करना है, जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है ना वो कट कर लीजिएगा। तो इस मेथड से हमने क्यों किया, पहले हमने मेन फैब्रिक में मार्क क्यों नहीं किया, इसका रीज़न ये है कि वो लूज़ हो जाता है, लटक जाता है, तो अस्तर लटकता नहीं है, इसीलिए। अब फ्रंट का हो गया, अब हम बैक पे करेंगे ऐसे, नेक पे और सेंटर में। अब जो स्टिच कर लिया है वहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे और सेंटर में एक नोचिस लगाएंगे और ये राउंड जहाँ पे भी आ रहा है वहाँ पे भी हम नोचिस लगाएंगे। और जैसे हमने फ्रंट का किया था वैसे ही इसे हम ऐसे कॉर्नर से अच्छे से निकालते हुए सीधा कर लेंगे और फिर हम टॉप स्टिच कर लेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक। आप देख सकते हैं फ्रंट और बैक पार्ट रेडी है। अब हम नीचे का घेरा के लिए कपड़ा लेंगे thirty one by nine inches और इसके नीचे भी हम रफल लगाना, लगानी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो बड़ी सी बॉर्डर लेंगे, जितनी थर्टी वन इंचेस ली है उससे हम थोड़ी सी डबल ले लेंगे और इसकी चौड़ाई रखी है फाइव इंचेस। अब हमें इस तरीके से नीचे की ओर चुनटे लेते हुए अटैच कर देंगे और नीचे का जो पार्ट है उसे फोल्ड भी कर लेंगे। इस तरीके से पूरे में हमें प्लेट लगा देनी है। आप जितनी चाहें उतनी घनी रख सकती हैं, तो उस हिसाब से आप कपड़ा ज़्यादा ले सकती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे हमने रफल्स को अटैच कर लिया है और यहाँ पे फोल्ड कर लिया है। अब बारी आती है अस्तर की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने अस्तर लिया है fifteen by seven point five inches. यहाँ पे आप एट इंचेस ले सकते हैं। अब आपको इसे फोल्ड करना है इस तरीके से और ये जो ऊपर का पार्ट है उसे ऐसे फोल्ड करें और फिर देखिए इस तरीके से चौक से मार्क करके इस तरीके से तिरछा ले लीजिए और इसे कट करने के बाद अस्तर को यहाँ पे रखिए और एक अस्तर का पार्ट लीजिए और ये हमारा जो फ्रंट का पार्ट है उसे लीजिए और ऐसे चुनटे लेते जाएं कुछ इस तरीके से। थोड़ा सा हम स्टिच कर लेंगे, उसके बाद पतली पतली सी चुनटे लेते जाएंगे जिससे हमारा नीचे का घेरा रेडी हो जाएगा। और इस तरीके से आप बड़ी साइज़ भी बना सकती हैं। अब देखिए नीचे का घेरा रेडी है। अब फ्रंट पार्ट इस तरीके से जोड़ देंगे। तो फ्रंट का पार्ट हमने जोड़ लिया है। अब हम बैक का पार्ट जो है वहाँ पे बेल्ट अटैच करेंगे। उससे पहले हमें शोल्डर को जोड़ लेना है।
तो यहाँ पे मैं रेडीमेड बेल्ट यूज़ करने वाली हूँ शोल्डर को जोड़ने के बाद। और यहाँ पे हम स्लीव्स के लिए फोर बाय ट्वेंटी इंचज़ की दो ऐसे बॉर्डर लेंगे, उसे ऐसे फोल्ड करेंगे, यहाँ पे स्टिच करके जोड़ देंगे और फिर हम यहाँ पे रफल्स लेते जाएंगे, छोटी-छोटी चुनटें लेते जाएंगे, गैदरिंग कर देंगे। और अब हम आर्महोल पे इस तरीके से अटैच कर लेंगे। देखिए यहाँ से अटैच करिए और इसी के नाप, इसी के बराबर से आपको चुनटें लेनी है, उससे ज़्यादा ना कम लेनी है। और इस तरीके से जोड़ देना है। फिर आप टॉप स्टिच कर लीजिएगा। टॉप स्टिच करने के बाद आपको क्या करना है, बेल्ट अटैच करने। तो मैं यहाँ पे ये पम पम वाली डोरी जो है वो रेडी ही अटैच कर रही हूँ। इस तरीके से यहाँ पे अटैच कर लीजिए। आप अपने अकॉर्डिंग बेल्ट ले सकते हैं। दोनों साइड हमने बेल्ट को अटैच कर लिया है। अब इसे फोल्ड करके स्टिच करेंगे। तो यहाँ से आपको स्टिच करना स्टार्ट करना है और यहाँ तक आने के बाद जो अंदर का मेन फैब्रिक है उसे स्टिच करें और दोनों अस्तर और दोनों को साथ में स्टिच नहीं करना है। देखिए मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ तक आइए ऐसे और फिर अंदर का जो कपड़ा है उसे बाहर की ओर खींच लीजिए और ऐसे तिरछे से आप स्टिच करना स्टार्ट करें। फिर अस्तर को ले लीजिए और मेन फैब्रिक को अंदर की ओर पुश करते हुए अस्तर को भी स्टिच कर लें। दोनों के घेरे को अलग-अलग से आपको स्टिच करना है। उसी तरीके से आपको सामने की साइड भी कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा baby frock रेडी हो गया है। तो कैसा लगा आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।